दिल्ली की फैमिली कोट ने बुद्वार को क्रिकेटर शिखर धवन को उनकी पत्नी आईशा मुखर जिसे तलाक की मंजूरी दे दी है कोट ने माना है कि याची का करता कुरूड़ता के आधार पर तलाक के हगदार हैं कोट ने उनकी 11 साल पुरानी शादी को खतम करते वे कहा इसमें कोई विवाद नहीं है कि दोनों पक्ष आपसी सहमती से तलाक लेने के लिए सहमत हुए थे और उनकी शादी बहुत पहले ही खतम हो चुकी है और वे अगस्त आठ तोहजार बीस से पती-पत्नी की रूप में नहीं रह रहे हैं फैमिली कोड ने तलाक याचिका में शिकर धवन के आरोपों को इस आधार पर मंजूरी दी कि आईशा ने या तो इनका विरोध नहीं किया या फिर वे खुद का बचाओ करने में विफल रही जज हरिश कुमार ने माना कि आईशा ने शिकर धवन को उनके बेटे से एक साल तक दूर रखकर उन्हें मानसी क्यातना जहिलने को मजबूर किया अदालत ने अपने फैसले में कहा प्रतिवादी अलग हो चुकी पत्नी द्वारा जान बूच कर इस मामले को निर्विरोध छोड़ने का फैसला उनकी इस इच्छा को भी दर्शाता है कि अदालत उन्हें वेवाहिक अपरात के लिए दोशी ठहराने की कीमत पर भी तलाग की डिक्री पारित कर दे क्योंकि वो जानती है कि उन्हें कोई नुक्सान नहीं होगा अगर उन्हें याची का करता के साथ क्रूरता पूर्ण वेवार के लिए दोशी भी ठहरा जाए तो क्योंकि उन्होंने आस्ट्रेलिया में संगिय सर्किट और परिवार नियाले में पहले ही परियाप्त अनुकुल आदिश प्राप्त कर लिये हैं कोट ने आगे कहा उनके इस विचार ने उन्हें जान बूच कर और इस अदालत के 2 मार्ज 2023 और 6 जुन 2023 के आदिश का पालन न करने का साहस दिया है इसलिए वर्तवान मामले के तत्यों और परिस्थितियों के अनुसार याची का करता कुरता के आधार पर तलाक का हगदार है कोट ने आगे कहा है की हमेच की धारा तेरा इसी के साथ बने रहे ही राजटर्मा टीवी के साथ खाने बाद